नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक नई भर्ती के बारे में जो कि आई है हेड कांस्टेबल की। इस भर्ती के बारे में डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये है DELHI POLICE के अंतर्गत। दोस्तों, पुलिस का नाम सुनकर कई लोग वैसे ही इस वीडियो को छोड़कर चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो लोग ये सोचते हैं कि अगर हमारे पास एक पर्टिकुलर हाइट नहीं है तो फिर जो है हमें पुलिस की जॉब में नहीं जाना चाहिए। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, पुलिस के अंदर कई तरीके की वैकेंसी निकलती हैं। जैसे कि दिल्ली पुलिस के अंदर अभी वैकेंसी निकली थी दोस्तों हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल स्टाफ की, उसके अंदर हाइट में रिलैक्सेशन दिया गया था। और साथ ही में दोस्तों, आप यकीन नहीं मानेंगे कि हैंडीकैप्ड भी भर सकते थे उस फॉर्म को, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल स्टाफ को। तो कई बार फॉर्म हमारी जानकारी से इसलिए निकल जाता है क्योंकि हमें उसके बारे में जानकारी पर्याप्त नहीं होती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है। तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, ये फॉर्म कब से पड़ने वाले हैं? ये है 28 दिसंबर 2019 और इसकी जो लास्ट डेट होगी वो होगी दोस्तों 27 जनवरी। अब एक चीज़ और है, कई लोग ये पूछते हैं कि क्या ये जो दिल्ली पुलिस है इसके अंदर जो आपको कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन मिलता है वो क्या दिल्ली के निवासी को ही मिलेगा? तो दोस्तों ऐसा नहीं है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो दिल्ली पुलिस है वो होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, यानी कि ये जो पुलिस है दोस्तों ये सेंट्रल गवर्नमेंट की पुलिस है देखा जाए तो। तो इसके अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी आपको कैटेगरी होगी उसका आपका मिलेगा। यानी कि अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हों या मध्य प्रदेश के रहने वाले हों, एस सी एस टी का जो है आपका रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको पूरा दिया जाएगा, मगर ओबीसी वाले केस में आपका दिल्ली का होना अनिवार्य है। ठीक है, इसका पे स्केल क्या है? पे स्केल है दोस्तों आपका लेवल 4 यानी कि 2400 ग्रेड पे की नौकरी है। 25,500 इसकी बेसिक होगी। अगर हम इसकी तनख्वाह देखें दोस्तों 35,000 से अधिक ही बनेगी। और इसमें जो ट्रांसफ़र, जैसे कि दिल्ली पुलिस के बारे में यही है कि आपका ट्रांसफ़र जो है दिल्ली में ही रहेगा, इसके अलावा कहीं नहीं जाना है, क्योंकि यूपी तो देखेंगे आप दोस्तों बहुत बड़ा है। आप इधर देखिए नोएडा, उधर देखिए गोंडा, तो कितना बड़ा होता है ट्रांसफ़र में कई लोग परेशान भी हो जाते हैं। तो उस हिसाब से भी ये नौकरी सही है कि पुलिस में रहकर आपके ज़्यादा ट्रांसफ़र नहीं देखने को मिलेंगे। और ये जो दोस्तों वैकेंसी है ये अलग है, जैसे कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल स्टाफ वाली अलग होती है और जो नॉर्मल जनरल ड्यूटी जो होती है उसकी वैकेंसी अलग से आती है एसएससी से। जो दिल्ली पुलिस खुद रिक्रूटमेंट करा रही है,
मुझे इंटरनेट से कनेक्ट करने में समस्या आ रही है। अपने।
जो दोस्तों दिल्ली पुलिस खुद रिक्रूटमेंट कराती है वो आपका कराती है असिस्टेंट WIRELESS OPERATOR और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल स्टाफ। अब यहाँ पर दोस्तों देखने में लगेगा ये टेम्परेरी पोस्ट है, टेम्परेरी असिस्टेंट, तो दोस्तों इन्हें बाद में परमानेंट कर दिया जाता है। ऐसी कोई इसमें ऐसा नहीं है कि आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा, ठीक है। अब वैकेंसी देख लेते हैं कितनी है। यहाँ पर मेल और फीमेल आप देखेंगे दोनों की अलग-अलग वैकेंसी है। कुछ वैकेंसी डिपार्टमेंटल हैं और कुछ जो है ओपन है। तो डिपार्टमेंटल वाले तो ओपन वाले में नहीं कर सकते, तो आपको ओपन वाले पे देखना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेल में तीन सौ बयानवे पोस्टें हैं। और दोस्तों इसमें रिलैक्स मिलता है आपको, रनिंग में भी मिलेगा और बाकी चीज़ों में भी मिलेगा। मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एज के बारे में बात करते हैं हम। एज कितनी मांगी गई है? एज है इसमें 18 से लेकर 27 तक। ओबीसी के लिए दोस्तों 30 साल, एससी एसटी के लिए 32 साल। तो ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर दूसरे टाइप का आपके पास एज का रिलैक्सेशन है तो वो भी आपको मिल सकता है, चाहे वो स्पोर्ट्स पर्सन का हो या फिर एक्स सर्विसमैन का हो। अब इसके अंदर दोस्तों चाहिए टेन प्लस टू, यानी कि अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, मगर कंडीशन ये लगी हुई है कि आपका साइंस स्ट्रीम से ही होना चाहिए, मैथमेटिक्स आपने पढ़ी हो और साइंस पढ़ी हो, क्योंकि दोस्तों ये जो पोस्ट है ये टेक्निकल है और टेक्निकल पोस्ट के लिए आपको मैथमेटिक्स और साइंस की नॉलेज होना अनिवार्य है। इसके अलावा प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट, ये जो चीज़ है ना दोस्तों ये बहुत अच्छी है, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जिनकी टाइपिंग स्पीड बहुत अच्छी है, तो यहाँ पर टाइपिंग से भी जो है आप इस पोस्ट को पा सकते हैं। प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट में क्या चाहिए आपको, इंग्लिश के लिए वर्ड प्रोसेसिंग करवाई जाएगी 1000 की डिप्रेशन 15 मिनट के अंदर, ये ज़्यादा नहीं होता, इस पर आप कर सकते हैं। फिर आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि पीसी को कैसे ओपन किया जाता है, कैसे क्लोज़ किया जाता है, प्रिंटिंग लेने की तरीका आना चाहिए, एमएस ऑफिस, ठीक है। तो ये नॉर्मल चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो क्या इसके अंदर कोई ट्रिपल सी या ओ लेवल मांगा है? तो दोस्तों ऐसा कोई भी डिप्लोमा नहीं मांगा गया है, अगर बस आपको काम आना चाहिए ये, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात कर लेते हैं। सौ रुपये इसकी एप्लीकेशन फ़ीस है और S C, S T, O B C और वुमेंस जो हैं उन्हें एग्जम्पशन दिया गया है, उनके लिए कोई फ़ीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके बाद बाकी चीज़ें हम और डिटेल में, हाँ अभी दोस्तों इसका फुल जो नोटिफिकेशन है वो नहीं आया है, अभी सिर्फ ये एक तरीके से प्रेस विज्ञप्ति है। अभी इसमें रनिंग कितनी होने वाली है, हाइट कितनी होने वाली है, या फिर बाकी फिजिकल एक्टिविटी, आपका फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होगा, ये आपको डिटेल नोटिफिकेशन के अंदर पता चल जाएगा, ठीक है। जो कि जैसे कि आप देख रहे हैं कि 28/12/2019 से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएँगे, तो उससे एक दो दिन पहले आपको डिटेल में नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, जहां पर आपको बाकी इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएंगी। अब दोस्तों आप ये ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो कि इस फॉर्म को भरने में इंटरेस्टेड हैं। कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जिससे कि मैं और भी जानकारी आपको इस भर्ती के बारे में दे सकूं। और दोस्तों वैसे देखा जाए कि पुलिस में ये वाली वैकेंसी अच्छी है। हाँ, पेंशन स्कीम जो है दोस्तों, इसमें जैसे कि आपको पता ही है कि 2004 के बाद से न्यू पेंशन स्कीम जो है वो लागू हो गई है और वही है सब जगह पर। सिर्फ और सिर्फ जो आपकी फोर्सेस हैं, यानी कि नेवी, आर्मी और एयरफोर्स, इनमें तो पुरानी पेंशन स्कीम चल रही है, मगर जो अभी बाकी जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है उसके अंदर न्यू पेंशन स्कीम लागू हो चुकी है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।